अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम करती हूँ मैं आपका अपने चैनल में। उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और आज हमारे किचन में जो रेसिपी बनने के लिए जा रही है वो है चिकन कढ़ाई, और इसके लिए जो इंग्रेडिएंट्स हमें रिक्वायर्ड हैं वो ये हैं। सबसे पहले हमें चाहिए होंगे तीन अदद टमाटर, दो लीमू का रस, छः अदद हरी मिर्चें और एक छोटा सा अदरक जिसे हम लंबाई में काट लेंगे, एक किलो गोश्त चिकन, तीन अदद प्याज, थोड़ा सा धनिया जिसको हम काट लेंगे, हाफ़ कप दही, लहसुन अदरक का पेस्ट और कुछ मसाला जात जिनमें टू टेबल स्पून हमारे पास रेड चिली पाउडर आएगा, साल्ट आएगा अकॉर्डिंग टू टेस्ट, कढ़ाई गोश्त मसाला वन टीस्पून, हल्दी हाफ़ टी स्पून, साबुत ज़ीरा वन टीस्पून। आइए अब चलते हैं हम अपनी रेसिपी की तरफ। इसमें हम अपना हाफ़ कप ऑयल है जो हम अपनी एक अदद कढ़ाई लेके उसमें डाल लेंगे और उसको गर्म होने के तक का वेट करेंगे। आप इसकी जगह घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इट्स योर चॉइस. अब इसमें हम प्याज ऐड करेंगे जो हमने काट लिया था, तीन अदद प्याज, और, और इसको हम अच्छी तरह ब्राउन कलर दे लेंगे। लाइट ब्राउन कलर जब इसमें आ जाएगा, अब इसमें लाइट ब्राउन कलर आ गया है और अब इस, इसमें हम अपना चिकन ऐड कर देंगे और दो मिनट तक इसको फ्राई कर लेंगे। चिकन वाइट हो चुका है। अब इसके अंदर हम लहसुन अदरक का अपना पेस्ट शामिल करेंगे और साथ साथ चम्मच हिलाते रहेंगे। जब ये अच्छी तरह इसमें मिक्स हो जाए, इसके बाद इसमें टमाटर ऐड कर देने हैं और अब इसमें मसाला जात ऐड कर देना है। टमाटर डालने के बाद कुछ देर इसे पहले पकाना है, फिर मसाले ऐड करने हैं। अब इसको ढक्कन दे के हम पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। अब इसमें हम रेड ग्रीन चिली ऐड करेंगे। साबित कुछ मैंने कट लगा के डाल दिए और कुछ वैसे काट के, और अब इसमें हम योगर्ट यानी कि दही ऐड कर देंगे। अब हमने इसमें पानी डाले बगैर इसको टमाटर और दही के पानी से ही हमने इसको पकाना है। इसको ढक्कन दे के हम दस मिनट के लिए पकाएंगे। पहले इसमें लेमन का रस ऐड कर देंगे और इसमें देख देख चलाते रहेंगे, देखते रहेंगे हम।
अब हम इसको देख लेंगे। इसमें ग्रेवी अब तैयार हो रही है जो हमने टमाटर इसमें ऐड किए थे उनकी। अब आहिस्ता आहिस्ता ये घी छोड़ रही छोड़ रही है ये जो हमारी कढ़ाई है। अब इसने घी छोड़ दिया, यानी कि ये अब रेडी है। अब हम इसे इसके ऊपर धनिया थोड़ा डाल देंगे और अब ये रेडी हो गई है। इसको हम एक बाउल में निकाल के इसके ऊपर डाल देंगे गार्निश करने के लिए। जो हमने लंबा लंबाई में अदरक डाला काटा था वो डाल देंगे और ग्रीन चिली और ऊपर धनिया डाल देंगे। अब हमारी कढ़ाई तैयार हो चुकी है। अब आप हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। थैंक यू देखने का। अल्लाह हाफिज़।